शिम्ला का IGMC अस्पताल मरीजों की बढ़ती संक्या के चलते चोटा पड़ गया है और आलम ये है कि मरीजों को अस्पताल में एड्मिट तक नहीं किया जा रहा और जो मरीज पहले से ही एड्मिट है उनके तिमारदार छंच के मौसम में जमीन पर सोने को मजबूर है शिम्ला का सबसे बड़ा अस्पताल IGMC हिमाचल सरकार के बहतर स्वास्त सुविधाओं की पोल खोड़ रहा है शहर के सबसे ठंडे इलाके में बने इस अस्पताल में मरीज और उनके तिमारदान रामभरों से है ऐसा इसलिए क्योंकि मरीजों के तिमारदारों के लिए अस्पताल की और से कोई विशेश प्रबंद नहीं किये गए इन लोगों को कड़ाके की ठंड में समीन पर ही बिस्तर लगा थर्ष सोना पड़ रहा है इसके इलावा अस्पताल आने वाले मरीजों की भी कोई सुद नहीं ले रहा जगना होने का हमारा देकर किसी प्राइवेट अस्पताल में जाने की सला दी जा रही है तो कोई दाखिल होने की आस में अस्पताल में देरा जमाए हुए है यह तो बड़ी मुश्टिल है जैसे आज इनको अमर्जेंसी बेले आना पड़ा है तो जाके ठेकने तो अहाल तुमारी थिन किस बेरे में रात के सिंगत्री नहीं तो रात तो निकालना पड़ रहा है मरीज़ों और उनके तिमारदारों की बेबसी शायद अस्पताल प्रशासन को दिखाई नहीं दे रही और यही वज़ा है कि जब अस्पताल के सीनियर मेडिकल सुप्रिडेंट डॉक्टर अमेश चन से इस बारे में बात की गई को बहतर सुधाई देने का दावा कर दिया तो सुना आपने मेडिकल सुप्रिडेंट सहब क्या दलील दे रहे है सहब अगर आपने कभी रात की वक्त अपने अस्पताल की वार्डों का दौरा किया होता तो शायद आपको पता लगता कि अस्पताल कितना सेंट्रल हीटिर है और दिमारदारों को क्या सुलिधाई दी जा रही है शिमला से मोहित्रिम शर्मा के साथ ब्यूरो रिपोर्ट सी मीडिया